हाई गाइस ताइम इस बाउट 947 करन्ट ट्रेड इस अबाउट 9400 और 9700 तीन सो परेंट की नहीं जाए अगर हम एड़ दमनी प्रीमियम देखेंगे तो करेंट लिए ट्रेडिंगे 950 ठीक है तो जो 950 के श्ट्रेडल है वो ट्रेड हो रही है 91 पे ओपन वी थी 111 या बारा यह 124 दिखा रहा बड़ तब ख्लोस थी 121 की और उसके स्मूद एक दम स्मूद डी के आया कहीं पे पी प्रावलम नहीं आई ठीक है तो देखते हैं क्या होता है करन्टली मार्केट्स अरोवर सोल्ड बट इंट्राडे के लिए यू नेवर नो यहांसे क्या ऑल्दो मुझ कि तब देखेंगे कैसे मैनेज करने क्या ट्रेड करना उसको फिलाल हमारे पास यह 300 पॉइंट है जो हमारे को कुछ ट्रेड को इस तरह बनाते है ठीक है और टाइम और नाइन फिस्टी तो अभी बहुत सारा दिन बचा ट्रेड करने के लिए राइट और बस आच एट 1130 और मेरे को नहीं बता पिछली क्लेव रेकॉर्ड हुए कि नहीं नहीं होगी तो मैं बाद में एक्स्पेरेंट कर दूंगा उसको बट करन्टली विट सेटेंग है 9500-9700 और आप साइज देखे रहे हो कम है कम कर दिया गया है विवर वी आर अराउंड अल्मूस्ट हाफ परसेंट 9000 और कम करने का रीजन सिंपल सा था मार्केट ने यह सारा मूव अब्जॉप करके एक साइडवेज हो रखे ठीक है तो कॉल में जो थी ना वैल्यू खतम हो चुकी थी तो क्या होता है अगर रिवर्सल आता है तो कॉल स्पाइक होती है बहुत तेज इसलिए अग मैंने इसको 1120 पे ही कट कर दिया था हाफ कॉंट्रेटी कर दी थी ठीक है ना देखो यह पूरी बंद कर दी और पुट्स 1800 के 1800 पर रहन दी मैंने उसके बाद अब जा कि मैं पुट को और कॉल को देखो पुट को काट के 800 ओपर 800 ठीक है यह अप्ट्रेड ऐसे बन गया हाफ- फाफ साइस ठीक है और फॉर्स पार्ट अगर रिकॉर्ड नहीं होगा तो मैं एक्स्प्लेइन कर दूँगा बट सिंपल सी बात होती है अगर आप मार्केट अपने हाइस से तीन इन से बड़ी फॉल दे चुकी और अगर आप यहां पर भी शॉर्ट करते रहोगे ना यहां पर भी अगर आप शॉर्ट करनी का अपरचेंट ढूलते हो तो आपको भी टाइम लगेगा ठीक है देखा करो कि इतना बड़ा मुव आया अब जॉब हो रहा धीर धीर यह कोई फॉलो थूरू नहीं आ रहा ऐसा क्यों कुछ तो होगा ना क्योंकि भाई एक टाइम के बाद सेलर्स इतने सारे हो जाते हैं कि हलका सा भी स्टॉप लॉस ट्रिगर एक रैपेड मूव अप मूव जाएगा अब यह नहीं है कि हम यहां से अप ट्रेंड चले जाएंगे बट हम यहां पर फस सकते हैं और एक शॉर्ट कवरिंग टाइब आ सकता है यहां साइड़ विस फस पाद में करता हूं करता हूं ताइम इस बाउट 12 13 और वाट आव डान इस भूव्ट मैं पूट अप टू नैंटीन फाइफिफिटी नैंटीन सवन हंड़ेट से क्यों अगर आप सिंपली देखो तो हम अब जो मैं आपको बोलाता सेनारियो यहां पर हम अब्सॉब करके ए हाई जाके फस सकती है ठीक है बट तब तक के लिए मेरे साब से 550 जो हमारा डेलो के आसपास की पूट है वह सेफ रहने चाहिए प्लस मैं इसको पहले अधी कॉंटिटी सेल करी थी 15 पे चस्ट पिकॉस इसकी स्पाइक हैंडल करने के लिए मेरे को कुछ तो चाहिए था और अब मेरे पास हाफ-ाफ कॉंटिटी है तो मैं वेरी इजी ली स्ट्रेट को मैनेज कर सकता हूं अगर यह फूल कॉंटिटी होती है थोड़ी सी प्रब्लम आती है क्योंकि जो पिनल स्विंग्स होते हैं वह ऑब्विसली थोड़े से बढ़े हुजाते हैं और क्योंकि हम अब करता हूं जैसे भी होगा और करंट्ली है और सोल हाजार रुपए है तो यह देखा अगर आप ट्वनी सेवन थाउजन टूमेक बट मैं अगर ऐसे जाता रहूंगा क्योंकि हाफ कॉंटिटी है तो कोई खास धर नहीं होता ठीक है तो यह पंद्रा थी यह कुछ थी और अब सेनारियो कुछ उल्टा हो चुका है ठीक है बट वियर अब देखो इसको माइनस करके यहां से देखते हैं क्या होगा बट चलो मैं विडियो को क्या रही हों देता हूं एक बारत देख लेता हूं आप दिखा देता हूं कि स्किन बेसेश पर जेनरली वी गो फॉर नेक्स्ट हाई या फिर हम आप्शन के उसके साफ से चलते हैं बट अभी क्याना मेरे पास यह भी है यह भी है यह भी है तो इसकी स्पाइक इंग बचाना मुश्किल होगा इसको तो कितने ही पॉइंट बचा लेगी यहां से मेरे सबसे तीन या चार पॉइंट और 20 बट यहां से अगर बड़ी स्पाइक आई तो वी अर डेड तो 20 के 25 30 40 सब फाड़ देंगे यहां से अगर यहां से फटने को आया थोड़ा सा मैं टाइट करने का मन भी है बट थोड़ा सा रिस्की सेनारी वहां क्योंकि क्या है ना देखो मैंने अगर चोटा स्टॉप लॉस लगाया मानों मैंने स्टॉप लॉस यह लगा दिया सत्रा ठीक है सेफ्टी के लेगी स्पाइक ना है वो पता चलेगा सत्रा काटके भूम जाएगा क्योंकि पुराने हाइस क्लियर ने हुए अभी 634 पर जहां में हमारे को सेलिंग देखने को मिली थी वो अबाउट इसको भी मैंने स्पेस तो दी थी या 23 तक की ना तो इसको भी देनी पड़ेगी इसको 20 तक की स्पेस तो दे लेते हैं कॉल को क्योंकि इतनी तो जहां से मुझा आइडिया निया अब क्या हो सकता है बड़ा मूव भी आ सकता है नहीं भी आ सकता साइब्स भी निकल सकते हैं प्रीवेस हाइक लिए और यह अच्छा सपोर्ट बन चुका है लेकिना मेरे हैसाफ से जहां से कंसिस्टेंट लवल पर बाइ इस और पॉजिशन कुछ इस तरह है कई सारी है तो ऐसे दिखाई देता हूं नेट के चल रहा है 10,300 अगर यह ऐसी कैसी रहती है बट लगे गा नहीं मेरे को ऐसा लगता नहीं कि मार्केट हमारे इतना इजी ली चली जाहेगी यहां से साइडवेज एक्दम देख लेंगे लेकिन चलो वील सी बाकी मैं आपको अपडेट करता हूं जैसे भी होगा टाइम इस 146 अंद आज यू किन सी मेरा स्टाप लॉस लेकर इट रिवर्स और वापसिट बैक अप यह चार्ट खोलता हूं ठीक हैं तो मार्केट क्या कर रहे हैं ना 650 की कॉल तो फट सकती है 550 की पुट को हलकास उनों ने सेफ कर दिया अपड़ा प्मूव देकर पूरे 580 के लेवल बचा कर लेकिन अभी हम 630 के आसपस है जहां पर अगर ब्रेक आउट आता है मार्लो कॉंटिन्यू मूव आता है तो 650 की कॉल तो फटे की इन फाक मेरी 700 की कॉल स्पाइक उने लग गई अब देखोगे आपर पूरी मार्केट ओवरॉल रिवर्सल दे रही है और 700 की कॉल मेरी जो इन रुपे की दीव लगबग आठ रुपे तक चली गई ती विच इस ओके क्योंकि मैं पुट को उपर ला रहो तो आइकेन इसली मैंज दिस ठीक है करेंट्ली वर सेटिंग अबट 11,000 और देखते हैं क्या होता है बाकी डारेक्शनल ट्रेल ले रखा था निफ्टी में छ यहां से रिजेक्शन आये दो दो तीन तीन अकाउंट टेक्टे समालना धिक्कत होगी एक को बुक कर लेते हैं ठीक है तो इधर तो मैंने यह बुक कर लिए डायरेक्शनल ट्रेड ता वेरी संपल जहां से डायरेक्शन यही पर ट्रेड ले ले लिया था जब शुरू उसका बंद नहीं करा तो देखते हैं क्या होता है बट करेंटली वर सटिंग 11,000 मार्केट देख फिर से एक यहां पर सेल आफ 630 के आसपास जो कि हो सकते आप सस्तेन भी कर जाए तूसरी तीसरी बार आ रहा है बट विल सी करता हूं अप्डेट आपको तो टाइम इस बाउट 2.12 और मार्केट स्टेडली उपर जाए जा रही है मार्केट ने डेहाई तोड़ दिया और अब I have no option बट मेरे को ऐसा लेना पड़ नाइटीन 700 की कॉल पे और मैं पुट को उपर ले आया था 17600 तक बट अगर मैं 650 पे भी ले हूं सिर्फ तो ही मैंनेजिबल है बट उसके साथ भी I have no confidence की दर से एक sudden pullback आ सकता है हां से ठीक है तो मैं वो risk extend नहीं करना चाहता अभी currently we are sitting at 15,000 के profit पे ठीक है तो मैंने क्या करा है 750 पे shift कर दिया तीन रुपे की मिल रही थी तीन रुपे की नीचे है overall अगर ऐसे close होता है तो we will make about 90,200 वरना during क्या बोलते हैं उसको हम में को नाम याद में आ रहा है averaging के time मैं position लेने की देखूंगा या फिर within next half an hour अगर कोई opportunity मिलती है तो जैसे मानलो call की side extend होती कई होती कई होती कई होती कई मुझे call की side एक opportunity मिली I will take more risk और sell ATM call बट अगर अभ यहां से देखो हमने day high तोड़ा ठीक है I have no idea यहां से market 700 जाए 800 जाए 900 जाए यही रुख जाए मुझे नहीं पता आपको नहीं पता किसी को नहीं पता day high तोड़ना इस definitely a bullish sign तो ठीक है overall देखते हैं फिर क्या होता है कैसे करते हैं trade क्या manage करूँगा सब कुछ update कर दूँगा फिलाल से ticket 15,000 और यह penny position सी बची है our time is about 2.27 और हम call को फिर से नीचे लाए है back to 19,700 क्यों day high cross करके we are seeing some kind of consolidation pullback आना healthy भी है और एक आना भी चाहिए प्लस अगर day high cross करके sustain नहीं करता तो और बड़ी हो जाएगा हमारे लिए हमारे पास जो put है वो 600 की है तो मैं 600 की put रखके 750 की call open नहीं रख सकता क्योंकि जो put है 600 की यह फटती जाएगी ठीक है यह बढ़ती जाएगी अगर मैं ऐसे कर दूँ मातो इसलिए मैं call को नीचे लाए मैं manage करने लिए अब मेरे पास 100 point है perfect scenario हो गया we are sitting at 16,500 के profit पे तो मैं आ होगा ठीक है ऐसा कुछ है अभी हम देखें तो we have about 22,000 to make in this trade और hopefully देखो लगबग आदा गंटा बचा है अगर आप कोई spike नहीं आती तो to be a good day but we'll see इतनी जल्दी खुश होंगे नहीं है फिर निफ्टी एक जानवर है तो जानवर की respect है पूरी करेंगे हम और उसको पूरी respect देंगे ठीक है बाकी update करता हूँ जैसे लिए होगा time is about 302 और averaging 5000 का चूना लगया चूना मतलब we are closing at 19,000 तो estimated profit was about 25-26,000 बट ये call यार क्या फटी है देखो जाके नौ पे stop loss लेकर घुमबगई पूरी की पूरी ये पूरी इतनी बड़ी है spike कुछ कर नहीं सकते है have to get out SL का मतलब SL होता है overall decent day 1% का दिन but frustration एकदम से बहुत जाद हो गई क्योंकि ये देखो यह 4 रुपर ट्रेट कर ये at least 5 points का नुक्सान है that is easily 4000 तो यही पे बट ठीक है जो हमारे हाथ में ने उसका में control नहीं कर सकते है यही दिक्कत है बस spike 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 overall पूरा दिन बढ़िया मैनेज करा मेरे साब से ठीक है यहां से पूरा आप मुव चलो जाई रहा है कम से कम अब 10-20 चले जाईए भाई खुशी तो मेरे को की stop loss लग्या मेरा मेरे साब से बढ़िया मैनेज करा क्योंकि यहां से पूरा ऐसे टेड़ा मिना टेड़ा मिना जाई जा रहा था देख आप पूरा मूव अब जवाब होगे आप मूव में और इन दी एंड आयम हैपी आइगेस ठीक है बड़ी है वन परसंट बुलकार नहीं होता बस यह एक ही थोड़ी बहुत फ्रस्टेशन अड़ आप हो जाती है ठीक है यह जीरो पर एंड होगी बट करूंगा नहीं इसको में ट्रेट कर सकता हूं बट इस नॉट वर्थ इट क्य ओफुली अपका दिन मढ़िया गया होगा